स्टूडेंट्स, आज एक फीचर हम लोगों ने डाला है, आप लोगों ने शायद देखा भी होगा जो वेबसाइट यूज़ कर रहे हैं और ऐप पे ये क्विकली आ जाएगा। बट मैं आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ, आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि जैसे जैसे एग्जाम आप लोगों के नज़दीक आते जाएंगे, रिवीजन एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपको करनी है। तो आप जैसे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे होते हैं तो कुछ क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, कुछ क्वेश्चन को आप बुक मार्क कर लेते हैं। तो एक स्टूडेंट का ही सजेशन था, स्टूडेंट का नाम था माने, उन्होंने बोला कि क्या ये क्वेश्चन जो इनकरेक्ट हो रहे हैं या फिर जिनके बुक मार्क हमने किए हैं वो हमारे डीपीपी में आ सकते हैं। तो हमने सोचा ये बढ़िया चीज़ है और इसको किया जाए। तो ये फीचर हम लोगों ने डीपीपी में इन्हेंसमेंट की तरह डाला है कि आप अपने इनकरेक्ट क्वेश्चंस किसी सब टॉपिक के बोल सकते हैं वहाँ पे कि इंक्लूड हो जाए और बुक मार्क किए वो इंक्लूड हो जाए तो आपके वो टेस्ट में आ जाएंगे, तो उनसे आपका रिवीजन आसानी से हो जाएगा, क्योंकि वो आपने इनकरेक्ट किए हैं, एक बार दोबारा आप देख लोगे उसे। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपको चाहिए कि कुछ बुक मार्क क्वेश्चन अब आपके डीपीपी में ना आए या आए तो उसको आप ऐड और रिमूव कर लेना। बुक मार्क करने का अब आपका ये फायदा है कि वो डीपीपी में आपके उस तरह से आ सकते हैं। तो आपको जब लगे कि क्वेश्चन कॉन्फिडेंटली मैं सॉल्व कर पाऊंगा तो बुक मार्क से उन्हें हटा दीजिए, जब लगे कि नहीं सॉल्व कर पाऊंगा तो उन्हें ऐड कर लीजिए ताकि वो डीपीपी में आए। तीसरी चीज़ इनकरेक्ट क्वेश्चंस का है कि वो तब तक आएंगे जब तक आप उनको इनकरेक्टली आपने सॉल्व किया है। जैसे ही आपने इनकरेक्टली सॉल्व कर दिया किसी क्वेश्चन को तो फिर वो आपके डीपीपी में नहीं आएंगे जब आपने इनकरेक्ट क्वेश्चन बोला। तो इससे क्या हुआ कि जैसे आपका कोई क्वेश्चन है जिसमें डाउट था, इनकरेक्टली सॉल्व किया, लेकिन बाद में आपने डीपीपी टेस्ट दिया और उसमें करेक्टली सॉल्व कर दिया, तो फिर वो दोबारा क्वेश्चन आपको नहीं आएगा, क्योंकि आपने तो अब सॉल्व कर लिया, तो उसकी आप क्या प्रैक्टिस करेंगे। तो क्विकली मैं दिखा देता हूँ यूआई में कहाँ पे है और इसको हम ऐप में भी जल्दी ही ऐड करेंगे। तो चलते देखते हैं इसको। तो ये यहाँ डीपीपी का सेक्शन है जो आप लोग यूज़ करते हैं। अभी अभी मैंने एक डीपीपी बनाया था जिसमें एक क्वेश्चन आया होगा, इनकरेक्ट जो हुआ होगा, तो मैं दिखा देता हूँ आपको। क्रिएट डीपीपी करेंगे यहाँ पे आप, तो यहाँ पे मान लीजिए कोई चैप्टर आपने सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद आप ये टॉपिक सेलेक्ट कर सकते हैं, सब टॉपिक जो भी है। मान लीजिए आपने कोई सेलेक्ट कर लिया, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा सेलेक्ट कर लिया, राइट। तो इसी में आपको नीचे में दिखेगा include your incorrect questions for above sub topics और include your bookmark questions for above sub topics. तो आइडिया ये है कि आप जो भी इंक्लूड करना चाहें इंक्लूड कर लेंगे। एक बस चेंज ये होगा कि जनरली थर्टी क्वेश्चंस के ही आपके ये डीपीपी टेस्ट आते हैं, लेकिन अगर आप लोगों ने इनकरेक्ट या बुकमार्क क्वेश्चंस इंक्लूड किए तो क्वेश्चंस में भी मोर देन थर्टी, क्योंकि वो हम सारे इंक्लूड करके आपको दे देना चाहते हैं, क्योंकि उस सब टॉपिक है उनको दोबारा आप पढ़ लो, उनको दोबारा रिवाइज कर लो, उनको मिस ना करो, उनमें हम फिर वो सिलेक्शन नहीं लगाना चाहते। तो थर्टी से ज़्यादा हो सकते हैं अगर आपने ये सेलेक्ट किया। तो क्रिएट डीपीपी करेंगे, इनको सेलेक्ट कर लेंगे तो आपके जो इनकरेक्ट और बुकमार्क क्वेश्चन है वो आ जाएंगे, आप उनको दोबारा रिवाइज कर सकते हैं। चाहो तो कुछ और क्वेश्चन को बुकमार्क कर लीजिए, जो इनकरेक्ट होंगे वो दोबारा फिर से आपको आएंगे। तो ये है बच्चों, आप लोग इसको यूज़ करिए और इसके बारे में जो भी फीडबैक है वो हमें कमेंट में दीजिए। Thank you.